नमस्कार, स्वागत है आपका Aaryaa News में। मैं हूं आपके साथ सुमन पाल। उत्तर प्रदेश समेत ही पांच राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनाव के लिए सियासी घमासान जोरों पर है। तमाम दलों के बड़े नेता अपने अपने तरीके से चुनाव प्रचार में जुटे हैं और वोटरों की ही रिझाने की कोशिश में कर रहे हैं। इसी क्रम में ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज मतदाताओं पर पहुंचने के लिए ही वर्चुअल माध्यम से सहारा ले रहे हैं और बीजेपी ने ही इसे जन चौपाल का नाम भी दे दिया है। आपको बता दें कि पीएम मोदी आज दोपहर डेढ़ बजे ही उत्तर प्रदेश के मथुरा, आगरा और बुलंदशहर के ही वोटरों को वर्चुअल माध्यम से संबोधित करेंगे। इसके बाद शाम पांच बजकर तीस मिनट पर ही पीएम गोवा के उत्तरी गोवा के ही जनता के साथ वर्चुअल माध्यम से जन चौपाल करेंगे और ये पीएम मोदी की डिजिटल रैलियों का तीसरा सेट होगा, जिसमें पहला सेट चार फरवरी को और दूसरा सेट इकतीस जनवरी को आयोजित किया गया था। आपको बता दें कि वहीं पश्चिमी उत्तर प्रदेश में ही पहले चरण के चुनाव से पहले बीजेपी चुनाव प्रचार में कोई कसर नहीं छोड़ना चाहती। इसी क्रम में अपनी मजबूत चुनावी पकड़ बनाने के उद्देश्य से केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह आज बागपत के ही पाबला गांव में सुबह ग्यारह बजे बीजेपी के चुनावी जनसभा को संबोधित करेंगे। पाबला गांव में ही हेलीपैड तैयार कराया गया है और अमित शाह आज अमरोहा में भी चुनाव प्रचार करेंगे। आपको बता दें कि शाह अमरोहा के गजरोला पहुंचेंगे और गृह मंत्री अमित शाह आज को गजरोला के ही रामाबाई डिग्री कॉलेज के ही मैदान में दोपहर साढ़े बारह बजे चुनावी सभा को संबोधित करेंगे। चुनाव में जीत हासिल करने के उद्देश्य से ही बीजेपी के बड़े नेता वेस्ट यूपी में ही चुनाव प्रचार में लगे हुए हैं और पहले चरण में ही जिले के तीनों बीस क्षेत्रों में ही छपरोली, बड़ौत और बागपत में ही दस फरवरी को चुनाव है। बीजेपी जिला अध्यक्ष सूरजपाल सिंह ने बताया है कि गृह मंत्री अमित शाह की जनसभा की पूरी तैयारी कर ली गई है। England को हराकर रिकॉर्ड 5वीं बार अंडर नाइनटीन विश्व कप जीतने वाले भारतीय टीम के हर सदस्य पर ही बीसीसीआई के ही पैसों की बारिश की है। बीसीसीआई सचिव जय शाह ने ही फाइनल में भारत की चार विकेट में से जीत के तुरंत बाद खिलाड़ियों और स्टाफ को ही इनाम देने की घोषणा की है। आपको बता दें कि बीसीसीआई सचिव जय शाह ने ट्वीट किया है, अंडर नाइनटीन विश्व कप में शानदार प्रदर्शन करने के खिताब जीतने वाले अंडर नाइनटीन टीम के सदस्य को बीसीसीआई फोर्टी फोर्टी लाख रुपए नगद पुरस्कार, सहयोगी स्टाफ को पच्चीस पच्चीस लाख रुपए देने में भी गौरवान्वित है। और इसके साथ ही ग्यारह साल पहले मुंबई के ही वानखेड़े स्टेडियम पर महेंद्र सिंह धोनी ने छक्का लगाकर भारत विश्व कप जिताया था। ठीक उसी अंदाज में दिनेश बाना ने इंग्लैंड के खिलाफ अंडर 19 विश्व कप फाइनल में ही छक्का लगाकर खिताब भारत की झोली में डाला। कोरोना से लेकर बाकी छह टीमों तक की आपको बता दें कि भारत के अश्वमेधी अभियान को कोई नहीं रोक सका और एक बार फिर से टूर्नामेंट की सबसे सफल टीम ने ही अपने दबदबे पर मुहर लगा दी। भारत की जीत के सूत्रधार रहे पाँच विकेट लेने वाले के बाद ही उम्बा बल्लेबाज करने वाले राज बावा बाएँ हाथ के तेज गेंदबाज रवि कुमार और जुझारू अंतरशतक जोड़ने वाले निशांत सिद्धू इनके प्रदर्शन के दम पर ही भारत ने इंग्लैंड को चार विकेट से हराकर रिकॉर्ड पांचवीं बार अंडर 19 विश्व कप जीत लिया। टूर्नामेंट के इतिहास की सबसे लंबी जो कामयाबी है वो भारत ने ही इंग्लैंड को 40.5 ओवर में ही एक रन आउट कर दिया था और बाबा ने ही 9.5 ओवर में 31 रन देकर पाँच विकेट लिए, जबकि बाएँ हाथ के तेज गेंदबाज रवि कुमार ने ही 34 रन देकर चार विकेट चटकाए। जवाब में ही भारत ने छह विकेट खोकर ही 14 गेंदों में बाकी रहते लक्ष्य हासिल कर लिया। वहीं मुंबई के अस्पताल में भर्ती स्वर कोकिला लता मंगेशकर के अच्छे स्वास्थ्य के लिए प्रार्थनाओं का दौर लगातार जारी है। बीती देर रात तक उनका हालचाल जानने वालों का अस्पताल में आना जाना लगा रहा और अब अच्छी खबर यह है कि उनकी सेहत में सुधार है और फैंस उम्मीद कर रहे हैं कि वो जल्द से जल्द ठीक होकर अस्पताल से वापस लौट जाएँ। और अपनी आवाज से कई पीढ़ियों के दिलों पर राज करने वाली गायिका भारत रत्न लता मंगेशकर की तबीयत में सुधार की खबर ने सभी चाहने वालों को राहत दी है। लता जी की बहन, आपको बता दें कि गायिका आशा भोसले ने कहा है कि लता मंगेशकर की तबीयत में सुधार है और 8 जनवरी को लता मंगेशकर को कोविड पॉजिटिव पाया गया था। सावधानी बरतते हुए ही लता को मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में भर्ती करवाया गया और वो बानवे साल की हैं। पिछले उनतीस दिन से मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में ही हैं और जहां उनका इलाज चल रहा है। देर रात भी उनका हालचाल जानने के लिए बॉलीवुड हस्तियां पहुंची। श्रद्धा कपूर और पद्मिनी कोल्हापुर और मधुर भंडारकर समेत ही कई सिनेमा जगत के लोग अस्पताल पहुंचे और उनसे अच्छे स्वास्थ्य की कामना की। केंद्रीय मंत्री पीयूष गोयल ने भी हॉस्पिटल जाकर उनकी सेहत की जानकारी ली और उनके परिवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का संदेश दिया। लता मंगेशकर की तबीयत बिगड़ने के बाद मुंबई के ही ब्रीच कैंडी हॉस्पिटल की सुरक्षा व्यवस्था भी बढ़ा दी गई है। अस्पताल के बाहर पुलिस बंदोबस्त है। उनकी हालत बिगड़ने की खबर आने के बाद एमएनएस प्रमुख राज ठाकरे भी ब्रीच कैंडी अस्पताल पहुंचे और करीब डेढ़ घंटे वहां रहने के बाद वापस लौट गए।
बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा आज नोएडा के सेक्टर 12 ब्लॉक पहुँचे, जहाँ उन्होंने डोर टू डोर कैंपेन कर बीजेपी के ही प्रत्याशी पंकज सिंह के लिए वोट मांगा। आपको बता दें, उन्होंने लोगों को पंपलेट देकर ही बीजेपी के पक्ष में वोट करने की अपील की। इस दौरान ही अपने नेता से मिलने कार्यकर्ता भारी तादाद में पहुँचे। हालाँकि सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए गए थे ताकि कानून व्यवस्था चुस्त से दुरुस्त रह सके। और नोएडा से ही बीजेपी के प्रत्याशी पंकज सिंह देश के ही रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह के बेटे हैं और दूसरी बार नोएडा से ही विधानसभा चुनाव लड़ रहे हैं। आपको बताते चले कि 2012 में नए परिसीमन के तहत ही नोएडा विधानसभा बनी और पहले यहाँ पूरा क्षेत्र दादरी विधानसभा में आता था। नई परिसीमन में ही बनी नोएडा विधानसभा से ही पहले विधायक डॉक्टर महेश शर्मा चुने गए थे, जो बीजेपी के टिकट पर ही चुनाव लड़े थे। 2017 में ही बीजेपी ने उस वक्त के मौजूदा गृह मंत्री राजनाथ सिंह के बेटे पंकज सिंह को ही चुनाव मैदान में उतार दिया। पंकज सिंह के ही अब तक की सभी जीत का रिकॉर्ड तोड़ते हुए नोएडा विधानसभा से 2017 में ऐतिहासिक जीत हासिल की और यही वजह है कि बीजेपी ने दोबारा उन पर भरोसा जताते हुए नोएडा से उन्हें प्रत्याशी के तौर पर उतारा है। पंकज सिंह आज डोर टू डोर जनसंपर्क जो है वो करके ही अपने पक्ष में वोट करने की अपील करने नोएडा के ही सेक्टर 12 ब्लॉक पहुँचे और उनके साथ बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा भी मौजूद थे। इसलिए सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम पहले से ही किए गए थे। घर घर जनसंपर्क कर जेपी नड्डा ने ही पंकज सिंह के लिए वोट मांगा और लोगों को भरोसा दिलाया कि बीजेपी में उनका हित सुरक्षित है।